Hello everyone, welcome to studytube. इस वीडियो से हम लोग एनसीईआरटी सीरीज के अंदर अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 29 स्टार्ट कर रहे हैं। ये एनसीईआरटी सीरीज का ट्वेंटी नाइन्थ चैप्टर है, बायो का ये थर्टींथ चैप्टर है। चैप्टर का नाम है animal kingdom, जंतु जगत। जंतु जगत एक बड़ा चैप्टर है, इसलिए हम लोग इसमें 200 से ज़्यादा सवाल कवर करेंगे ताकि पूरा चैप्टर हमारा अच्छे से कवर हो जाए। ये चैप्टर हमें क्लास नाइन्थ में पढ़ने होते हैं और क्लास एलेवेंथ में पढ़ने होते हैं। animal kingdom एक बड़ा चैप्टर है, इसलिए हम इसे कई सारे पार्ट्स में कवर करेंगे। एक दो पार्ट्स के अंदर समाप्त करना सही नहीं है, इससे आपको भी मज़ा नहीं आएगा और चैप्टर आपके लिए काफ़ी बोरिंग हो जाएगा। कई सारे पार्ट्स में देखेंगे ताकि आपको पूरे चैप्टर में अच्छे से समझ में आए और आप चीज़ों को अच्छे से याद रख पाओ। कम से कम पाँच से छः पार्ट्स तो ज़रूर आएंगे इस चैप्टर में। animal kingdom जो चैप्टर है या फिर एनसीईआरटी सीरीज के जितने भी चैप्टर्स हैं, हर उस परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है जिसमें भी सामान्य विज्ञान पूछे जाते हैं। तो आप किसी भी ऐसे परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें सामान्य विज्ञान पूछे जाते हैं, तो आपके लिए ये चैप्टर एनसीईआरटी का हर चैप्टर इंपॉर्टेंट है। बाकी सारे चैप्टर्स को देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो। एनसीईआरटी नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगा, सारे ही चैप्टर्स आपको इस प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा। ये हमारा ई बुक स्टोर है जहाँ पर आप ई बुक्स को बाई कर सकते हो पीडीएफ के रूप में। तो आप इस ई बुक स्टोर पे जा कर के चेक कर सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई ई बुक आपके काम का है, आपके लिए यूजफुल है, तो आप उसको बाई कर सकते हो। आपको अपने ब्राउजर में इस लिंक को सर्च मारना है या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी लिंक पर आप क्लिक करो, आप इस ई बुक स्टोर पे पहुंच जाओगे। किंगडम मोनेरा में हम लोगों ने देखा था कि इसमें जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं वो होते हैं यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक। प्रोटिस्टा में हम लोगों ने देखा था इसमें जो ऑर्गेनिज्म आते हैं वो होते हैं यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक। उसके बाद फंजाई के अंदर मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक, प्लांट्स के अंदर भी यानी कि प्लांट किंगडम में भी मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक और animal kingdom में भी मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक। मैंने आपसे ये भी कहा था कि मोनेरा किंगडम मोनेरा ही इवॉल्व होकर के आए हैं, किंगडम प्रोटिस्टा बना है, यानी मोनेरा से ही इवॉल्व हुए हैं प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा से ही बने हैं फंजाई, प्रोटिस्टा से ही प्लांट्स आए हैं, प्रोटिस्टा से ही एनिमल्स आए हैं। यानी प्रोटिस्टा जो किंगडम है उसी से किंगडम फंजाई भी आया हुआ है, किंगडम प्लांट्स भी आया हुआ है, किंगडम एनिमिलिया भी आया हुआ है। और ये पूरा है हमारे फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, पांच जगत वर्गीकरण के अनुसार। तो प्रोटिस्टा से ही animal kingdom आया है, किंगडम एनिमेलिया बोल दो या फिर animal kingdom बोल दो, प्रोटिस्टा से ही animal kingdom आया है। तो अगर आपको याद हो, प्रोटिस्टा के अंदर ही हम लोगों ने पढ़ा था प्रोटोजोआ। तो प्रोटिस्टा के अंदर जो प्रोटोजोआ है उस प्रोटोजोआ से हमारा animal kingdom बना हुआ है। प्रोटोजोआ ही इवॉल्व होकर के एनिमल्स बने हैं। ये जो प्रोटोजोआ है, क्योंकि ये प्रोटिस्टा जगत के मेंबर है, तो ये जो प्रोटोजोआ है ये यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक है, यानी कि एक कोशिकीय यूकैरियोटिक है। तो आपको याद ये रखना है कि प्रोटिस्टा के अंदर जो प्रोटोजोआ है उसी प्रोटोजोआ से ही एनिमल्स बने हैं, उसी प्रोटोजोआ से ही जानवर बने हैं। प्रोटिस्टा जगत आने से पहले प्रोटोजोआ को एक कोशिका वाला जानवर कहा जाता था, एक कोशिका वाला जानवर कहा जाता था, क्योंकि प्रोटोजोआ का बिहेवियर जानवरों से मिलता था। लेकिन ये एक कोशिका वाला था, इसीलिए इसे एक कोशिका वाला जानवर कहा जाता था। प्रोटोजोआ जैसे कि अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, लिशमेनिया हो गया, प्लाज्मोडियम हो गया, ये सब ये सब प्रोटोजोआ हैं। तो इन सबको कहा जाता था कि एक कोशिका वाले जानवर हैं क्योंकि इनका बिहेवियर जानवरों से मिलता है। अब जब प्रोटोजोआ से एनिमल्स बने, प्रोटोजोआ से ही हमारा पूरा animal kingdom इवॉल्व हुआ है, तो animal kingdom के अंदर या फिर बोल दो एनिमल्स के अंदर कौन सा एनिमल सबसे पहले बना, कौन सा एनिमल सबसे पहले बना, तो वो है Poerifera. Poerifera बोले तो Poerifera एक फाइलम है animal kingdom के अंदर, जिसके अंदर कई तरह के जानवर आते हैं। तो प्रोटोजोआ से जब एनिमल्स बने तो एनिमल्स के अंदर जो सबसे पहला हमारा एनिमल बना वो Poerifera बना या स्पंज बना। Poerifera को ही स्पंज बोलते हैं, यानी Poerifera के अंदर जो जानवर आते हैं वो सबसे पहले बने, और जो सबसे पहले बनता है वो सिंपलेस्ट होता है, ठीक है। तो ये सिंपलेस्ट जानवर हो गया, सबसे सिंपल सबसे साधारण जानवर हो गया Poerifera, जो कि प्रोटोजोआ से इवॉल्व होकर के बने हुए हैं। तो इतनी बातें आपको ध्यान में रखनी है कि प्रोटिस्टा जगत के अंदर जो प्रोटोजोआ है उसी प्रोटोजोआ से इवॉल्व होकर के हमारा animal kingdom बना हुआ है। और animal kingdom में भी सबसे पहले Poerifera बना। Poerifera बोले तो एक फाइलम है, इसके अंदर कई तरह के जानवर आते हैं, और Poerifera के अंदर जो जानवर है वो सबसे साधारण जानवर है, सबसे सिंपल इसका स्ट्रक्चर है, सबसे साधारण इसकी संरचना है। अब प्रोटिस्टा जगत के आने से पहले animal kingdom को दो सब किंगडम में बांटा गया था। एक सब किंगडम को कहा गया प्रोटोजोआ और एक को कहा गया मेटाजोआ। प्रोटोजोआ के अंदर एकमात्र फाइलम है प्रोटोजोआ, और कहा गया कि इसके अंदर एक कोशिका वाले यूकैरियोटिक जानवर हैं, जिसमें एग्जाम्पल है amoeba, paramecium, plasmodium, leishmania, euglena etcetera. और जो दूसरा सब किंगडम है मेटाजोआ, इसके अंदर कहा गया कि इसमें बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जानवर है, बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जानवर है। तो ये तो तब की बात है जब प्रोटिस्टा जगत नहीं आया था, तब अमीबा को, पैरामीशियम को, प्लाज्मोडियम को, लिशमेनिया को, यूग्लीना को, इन सबको animal kingdom में ही डाला गया था, जैसा कि मैंने आपसे थोड़ी देर पहले कहा, इन सबको animal kingdom में ही डाला गया था। इसे कहा जाता था कि ये एक कोशिका वाले जानवर है। लेकिन प्रोटिस्टा जगत आने के बाद इन सबको उठा करके कहाँ डाल दिया गया, प्रोटिस्टा जगत में डाल दिया गया। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि पैरामीशियम कौन से जगत में है, तो आप ये ना बोलोगे कि animal kingdom में है। ये सारे के सारे हैं प्रोटिस्टा जगत के सदस्य, ठीक है। जो प्रोटोजोन्स होते हैं उनका जो बिहेवियर है वो जानवरों से मिलता है, उनका बिहेवियर इन जानवरों से मिलता है, लेकिन वो सारे के सारे प्रोटिस्टा जगत के मेंबर हैं और हम उसे जानवर भी नहीं बोल सकते हैं। इसमें आपको यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं रखना है। ऐसा नहीं है कि आपसे पैरामीशियम प्लाज्मोडियम बोले तो आप बोलोगे कि ये animal kingdom के ही अंदर आता है, ये आप बोलेंगे कि ये प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर आता है। तो जो भी प्रोटोजोन्स है वो सारे किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर आते हैं, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। कोई भी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होगा वो किंगडम प्रोटिस्टा के ही अंदर आएंगे।
तो मेटाजोआ के अंदर देख लो कौन कौन से फाइलम है। मेटाजोआ बोल दो या फिर animal kingdom बोल दो, दोनों में से आप कोई भी बोल सकते हो। मेटाजोआ का मतलब ही होता है animal kingdom. तो जैसा मैंने आपसे थोड़ी देर पहले कहा कि जो प्रोटिस्टा जगत के अंदर प्रोटोजोन्स हैं उसी से इवॉल्व हुए हैं एनिमल्स। एनिमल्स में भी सबसे पहले सबसे पहले कौन आए? Poerifera. ये देखो Poerifera, सबसे पहले आए Poerifera. Poerifera जो कि एक फाइलम को दर्शाता है, इसके अंदर बहुत सारे जानवर आएंगे। तो सबसे पहले आए Poerifera, ये है हमारा सबसे पहला जानवर। सबसे पहला हमारा ये बहुकोश के जानवर है। डेफिनेटली जानवर है तो वो बहुकोश के ही होंगे। जैसे ही animal kingdom का कोई सदस्य है तो ये तय हो गया कि ये मल्टी सेलुलर ही होंगे। तो Poerifera ये सबसे पहला जानवर है जो आए हैं इवॉल्व होकर के प्रोटोजोन से। उसके बाद Poerifera के बाद अगला है हमारा फाइलम सिलेंट्रेटा। जैसे जैसे हम इस फाइलम में ऊपर जाएंगे, जैसे जैसे हम इस पूरे फाइलम में ऊपर जाएंगे, सीरीज में ऊपर जाएंगे, जो संरचनाएं हैं जानवरों की वो जटिल होती चली जाएगी, एडवांस होती चली जाएगी, नए नए फीचर्स आते चले जाएंगे। तो Poerifera के अंदर जो भी जानवर हैं उनकी संरचनाएं बहुत ही सिंपल हैं। इसे सिंपलेस्ट एनिमल कहा जाता है Poerifera को, सिंपलेस्ट एनिमल। इससे थोड़ा सा आपको एडवांस मिलेगा सिलेंट्रेटा में, इसकी संरचनाएं भी थोड़ी जटिल हो जाएगी। सिलेंट्रेटा से भी जटिल संरचनाएं आपको Platyhelminthes में मिलेगा और इनके अंदर नए फीचर्स भी आपको मिलेंगे। तो जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे नए फीचर्स ऐड होते चले जाएंगे और जो संरचनाएं हैं बॉडी की वो जटिल होती चली जाएगी। Platyhelminthes के बाद Aschelminthes, then Annelida, उसके बाद Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Chordata. ये जो सारे phyla हैं ये आपको याद होने चाहिए। जब तक आपको ये याद नहीं होगा तब तक आपको कोई कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो सबसे पहला तो अगर आपको इस चैप्टर में कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है तो ये जो पूरे phyla है ये आपको याद होने चाहिए। Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Chordata, ये सारे आपको अच्छे से याद होने चाहिए। अब चाहे जैसे याद करो, ट्रिक लगाओ, लिख करके याद करो, जैसे भी याद करो, लेकिन याद होने चाहिए। तो इस पूरे phyla में सबसे सिंपल, सबसे साधारण जानवर कौन से संघ के अंदर आएगा? यह है Poerifera के अंदर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग फाइलम डिस्कस करेंगे Poerifera, जिसे हम लोग स्पंज भी बोलते हैं। Poerifera के अंदर जो भी जानवर आते हैं हम उसे स्पंज भी बोलते हैं। Poerifera के अंदर जो जानवर आते हैं उनका सबसे महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण जो फीचर है, सबसे महत्वपूर्ण जो कैरेक्टरिस्टिक है वो और वो ये है कि उनमें पाया जाता है कैनाल सिस्टम। कैनाल सिस्टम को ही वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम बोलते हैं। तो कभी पूछे कैनाल सिस्टम ये किसका अभिलक्षण है, किसका लक्षण है, तो आप क्या बोलेंगे? स्पॉन्ज का, यानी कि Poerifera का।
Poerifera बोलते ही आपके मन में ये वाली इमेज आनी चाहिए। Poerifera बोलते ही आपके मन में ये वाली इमेज आनी चाहिए। उसके बाद आप सवालों को गलत नहीं करेंगे, उसके बाद आप सवालों को सही करेंगे। Poerifera के अंदर जो भी जानवर आते हैं सारे के सारे जलीय होते हैं, ठीक है, सारे के सारे एक्वाटिक मिलेंगे आपको, सारे जल में पाए जाते हैं। Poerifera के अंदर जो जानवर हैं वो चल नहीं सकते हैं, वो सेसाइल होते हैं, ये चल नहीं सकते हैं। ये सेसाइल होते हैं जो एडल्ट होते हैं, लेकिन जो इसका लार्वा होगा, जो इसका लार्वा होगा वो चल सकते हैं, वो मोटाइल होते हैं। तो ये आप देख सकते हो Poerifera है। ये चल नहीं सकते हैं, ये पत्थरों से चट्टानों से जुड़े हुए होते हैं, बट ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा नहीं सकते हैं। लेकिन इसका जो लार्वा होगा, ठीक है, वो चल सकता है। ऑस्टिया से पानी अंदर आएगा, ऑस्क्यूलम से बाहर चला जाएगा। ये ऑस्टिया क्या है, ऑस्क्यूलम क्या है? ये जो आप स्पॉन्ज देख रहे हो, इसके बॉडी वॉल पे बहुत सारे छेद होते हैं, बहुत सारे पोर्स होते हैं, ठीक है, बहुत सारे पोर्स होते हैं, छेद होते हैं, जिसे ऑस्टिया कहा जाता है। क्योंकि ये पानी में है तो इस ऑस्टिया से पानी इसके इस वाले कैविटी के अंदर जाता है। ये जो आप देख रहे हो ना, अंदर में एक खाली होता है, गुफा के जैसे होता है। तो ऑस्टिया से पानी इस गुफा के अंदर जाता है, जिसे स्पंजोसील कहा जाता है, हिंदी में स्पंज गुहा बोलते हैं। तो ऑस्टिया से पानी, पानी स्पंजोसील में गया और ऑस्क्यूलम से बाहर चला आएगा। ये जो आप इसका मुंह देख रहे हो ना, ये, ये है इसका ऑस्क्यूलम, ठीक है, ये है ऑस्क्यूलम, ये है ऑस्क्यूलम। तो ऑस्क्यूलम से पानी बाहर आएगा, ऑस्टिया से पानी अंदर जाएगा, और इसी को कहा जाता है water transport system, canal system, कि ऑस्टिया से पानी स्पंजोसील में गया, स्पंजोसील से ऑस्क्यूलम से के थ्रू बाहर चला आएगा। तो अगर एक स्पंज को जिंदा रहना है, अपने जीवन चक्र को चलाना है, तो ये जो वाटर का है ऑस्टिया के थ्रू अंदर लेना, ऑस्क्यूलम से बाहर निकालना, ये करते रहना होगा। ये पूरा साइकिल इसको मेंटेन करके रखना पड़ेगा, लगातार इसको करते रहना होगा, तभी जाकर के ये सर्वाइव कर पाएगा, जीवित रह पाएगा, अदरवाइज ये मर जाएगा। अब बढ़ते हैं सवालों के ऊपर। जंतु जगत में शामिल है प्रोटिस्टा जगत के आने से पहले प्रोटोजोन्स को animal kingdom में ही डाला गया था और उसे कहा गया था कि ये एक कोशिका वाले जानवर हैं। तो आप से कभी इस तरह का सवाल पूछे कि जंतु जगत में शामिल है, तो आप ये मत टिक करना यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स, आप टिक करोगे मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स, ठीक है। अब पांच जगत जो वर्गीकरण है उसके हिसाब से आप टिक करोगे। तो जंतु जगत में शामिल है मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स, सारे के सारे बहुकोशिकीय होंगे, यूकैरियोट्स होंगे, यानी उनमें न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड होगा और जितने भी ऑर्गेनेली होते हैं सारे के सारे प्रेजेंट होंगे। यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ये प्रोटिस्टा के अंदर, ठीक है, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ये मोनेरा के अंदर। निम्न में से कौन जंतु जगत का उपजगत है, कौन animal kingdom का सब किंगडम है? तो मैंने इस तरह के दो तीन सवाल ले लिए हैं। मान लो आपसे एग्जाम में पूछ दे कि animal kingdom का सब किंगडम के बारे में, तो animal kingdom का सब किंगडम प्रोटोजोआ कहने से पहले कौन से थे? सॉरी माफ करना, प्रोटिस्टा कहने से पहले प्रोटोजोआ और मेटाजोआ। तो सी हमारा राइट आंसर, प्रोटोजोआ और मेटाजोआ ये animal kingdom का ही सब किंगडम था।
प्रोटोजोआ उपजगत के अंतर्गत नहीं आता है। जो animal kingdom के अंदर दो सब किंगडम थे, प्रोटोजोआ और मेटाजोआ, तो प्रोटोजोआ के अंदर अमीबा को भी डाला गया था, यूग्लिना को भी, पैरामीशियम को। लेकिन आज के डेट में जो प्रोटोजोआ है प्रोटिस्टा के अंदर है, और प्रोटोजोआ के अंदर हम लोग यूग्लिना को नहीं डालते हैं। यूग्लिना हम लोगों ने देखा था, अलग से पढ़ा था हम लोगों ने। प्रोटोजोआ के अंदर लीशमैनिया हो गया, पैरामीशियम हो गया, प्लाज्मोडियम हो गया, अमीबा हो गया, हम लोग इनके बारे में पढ़े थे। यूग्लिना अलग होता है। संघ जो उपजगत मेटाजोआ से संबंधित है, मेटाजोआ के अंदर आपको Poerifera phylum, Cnidaria phylum, Nematoda phylum ये सब मिलेगा। प्रोटोजोआ नहीं होगा, प्रोटोजोआ ये एक अलग फाइलम है जो कि प्रोटोजोआ सब किंगडम के अंदर आता है। निम्न में से कौन पहला बहुकोशिकीय जानवर है? जो पहला बहुकोशिकीय जानवर है, याद रखना जानवर है, जो पहला बहुकोशिकीय जानवर है ये कौन हो जाएगा? स्पॉन्ज हो जाएगा। मैंने आपसे थोड़ी देर पहले डिस्कस किया ना कि प्रोटिस्टा के अंदर जो प्रोटोजोन्स है उसी से इवॉल्व हुए हैं एनिमल्स, और एनिमल्स के अंदर भी सबसे पहला जो एनिमल आया वो था Poerifera यानी कि स्पॉन्ज। Poerifera शब्द किसने दिया? Poerifera जो शब्द है ये दिया रॉबर्ट ग्रांट ने, तो डी हमारा राइट आंसर। Poerifera शब्द का मतलब क्या होता है? Poerifera शब्द का मतलब होता है पोर्स बियरर। पोर्स यानी कि छेद, पोर्स यानी कि छेद। तो इसके बॉडी वॉल पे बहुत सारे छेद होते हैं, तो बहुत सारे पोर्स होते हैं, इसीलिए इसे Poerifera कहा जाता है। तो Poerifera का मतलब होता है छिद्र धारक, यानी जिसके जो अपने पास बहुत सारे पोर्स को रखे हुए हैं। संघ Poerifera के अंतर्गत आने वाले जंतुओं को कहा जाता है। संघ Poerifera के अंदर अंतर्गत आने वाले जंतुओं को स्पॉन्ज कहा जाता है। स्पंज विकसित हुए हैं, जो स्पॉन्ज है वो इवॉल्व हुए हैं प्रोटोजोआ से। अब देखो यहाँ पर प्रोटोजोआ लिखा हुआ है, लेकिन सिलिएट्स, फ्लैजिलेट्स, क्वानोफ्लैजिलेट्स ये सारे के सारे प्रोटोजोन्स ही हैं, सारे के सारे प्रोटोजोन्स के ही टाइप्स हैं, प्रोटोजोन्स के ही ग्रुप्स हैं ये सारे के सारे। तो हमारा इसमें से जो बेस्ट आंसर होगा हम उसको टिक करेंगे। हमारा इसमें से जो बेस्ट आंसर है वो है क्वानोफ्लैजिलेट। जैसे अगर याद होगा आपको वायरस चैप्टर में आपने एक सवाल देखा था कि वायरस होते हैं parasite, obligate parasite, facultative parasite, तो आप जानते हो कि वायरस पैरासाइट होते हैं, लेकिन वहां पर हमें बेस्ट चूज करना था तो हम लोगों ने फैकल्टेटिव सॉरी ऑब्लिगेट पैरासाइट को टिक किया था। तो ठीक वैसे ही यहाँ पर समझ लो, हमें मालूम है स्पॉन्ज प्रोटोजोआ से इवॉल्व होकर के आए हैं, लेकिन यहाँ पर ये भी प्रोटोजोआ है, ये भी प्रोटोजोआ है, ये भी प्रोटोजोआ है, तो हमारा बेस्ट आंसर क्वानोफ्लैजिलेट होगा। ये वो प्रोटोजोआ है जिनके अंदर क्वानोसाइट्स सेल्स पाए जाते हैं, कोशिका पाए जाते हैं। तो कभी आपसे पूछ दे प्रोटोजोआ और Poerifera के बीच का जो कनेक्टिंग लिंक है वो क्या है, तब आपका आंसर होगा प्रोटीरोस्पंजिया। प्रोटीरोस्पंजिया ये क्वानोफ्लैजिलेट्स के ही अंदर आते हैं, और क्वानोफ्लैजिलेट्स ये क्या है? प्रोटोजोआ है। तो प्रोटोजोआ और Poerifera के बीच का कनेक्टिंग लिंक है प्रोटीरोस्पंजिया।
स्पंज पाए जाते हैं, जैसा मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा, सारे के सारे एक्वेटिक होते हैं, सारे के सारे पानी में पाए जाते हैं। ज़्यादातर ज़्यादातर ये मरीन वाटर में पाए जाते हैं, ज़्यादातर ये समुद्री जल में पाए जाते हैं और कुछ फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। स्पंज जो ताज़े पानी में पाया जाता है, जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है, मैंने अभी आपसे कहा कि सारे जो स्पंज है वो एक्वेटिक हैं, ज़्यादातर ज़्यादातर वो मरीन वाटर में मिलते हैं, कुछ आपको फ्रेश वाटर में मिलेंगे, लेकिन उन कुछ में भी आपको बस एक ही एग्जाम्पल याद रखना है, वो है स्पंजिला। जो स्पंजिला है ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है। फ्रेश वाटर पूछ दे या फिर इसके स्थान पर आपसे नदी का पानी पूछ सकता है कि नदी में कौन सा पा, पाया जाता है स्पंज में, तो आपका आंसर वहां पर स्पंजिला ही होगा। नदी का पानी कोई सलाइन वाटर नहीं होता है, वो फ्रेश वाटर होता है। तो फ्रेश वाटर स्पंज के नाम पर आपको स्पंजिला को अच्छे से ध्यान में रखना है। निम्न में से कौन अचल जीव है, कौन सेसाइल एनिमल है? ये कौन होगा? Poerifera sponge. लेकिन स्पंज में भी जो एडल्ट होगा केवल वही, जो लार्वा होगा वो सेसाइल नहीं होगा, वो मोटाइल होगा, वो चल सकता है। स्पंज के पूरे शरीर भित्ति पर अनेक छिद्र होते हैं जिसे डैश कहते हैं, इसे हम ऑस्टिया कहते हैं। ठीक है, ये अगर स्पंज है तो ये इसका ऑस्क्यूलम होता है और इसके बॉडी वॉल पे बहुत सारे छिद्र होते हैं, पोर्स होते हैं, जिसे ऑस्टिया कहा जाता है। ये ऑस्टिया है, ये सारे ऑस्टिया है। ऑस्टिया प्लूरल वर्ड है, ऑस्टियम सिंगुलर वर्ड है। और ये एक ऑस्क्यूलम होता है। ऑस्टिया से पानी अंदर लेगा ये और ऑस्क्यूलम से बाहर निकाल लेगा, और इसके बीच का जो कैविटी है इसे स्पंजोसील कहा जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऑस्टिया, ऑस्क्यूलम, स्पंजोसील और स्पिक्यूल्स भी आएगा। इसका जो बॉडी वॉल है, इसकी इसका जो बॉडी है वो सपोर्टेड होता है स्पिक्यूल से। ये जो आप देख रहे हो ना स्पिक्यूल से, इससे इसका बॉडी सपोर्ट करता है। जैसे हम लोग का जो बॉडी है वो सपोर्टेड है किससे? हड्डियों से, कार्टिलेज से, बोन्स एंड कार्टिलेज से। वैसे ही इसके बॉडी को सपोर्ट करता है स्पिक्यूल्स। ये स्पिक्यूल्स कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है या फिर सिलिका का बना होता है। हमारे इस सवाल का आंसर ए हो जाएगा। स्पंज में पाया जाता है, जो स्पंजेज होते हैं उनमें क्या पाया जाता है? देखो स्पंजेज जो है ये क्या है? एनिमल है ना, ये एनिमल्स हैं और एनिमल्स आप जानते हो मल्टी सेलुलर होते हैं, तो कोशिकाएं तो होंगी ही, कोशिकाएं तो होंगे ही, लेकिन इसमें ना तो आपको टिश्यू मिलेगा ना ही ऑर्गन्स मिलेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ध्यान में रखना है। मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था कि जो ये स्पॉन्ज है ये सिंपलेस्ट एनिमल है, सबसे साधारण, इसकी संरचना बहुत ही साधारण है। जैसे जैसे हम इस फाइलम से ऊपर जाएंगे संरचनाएं जटिल होती चली जाएगी, नए नए फीचर्स आते चले जाएंगे। तो ये वो फाइलम है जिसके अंदर आने वाले जानवरों के पास केवल कोशिकाएं होती हैं, ऊतक नहीं होता है, कोई ऑर्गन भी नहीं होता है। स्पॉन्जेज के पास बहुत सारे कोशिकाएं हैं, बहुकोशिकीय हैं, लेकिन ऊतक नहीं बनाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है।
तो जो Poerifera है, स्पॉन्ज है, उनका जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है वो है सेलुलर लेवल, ठीक है। सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, कहने का मतलब केवल और केवल इनमें सेल्स है, आपको कोई ऊतक नहीं मिलेगा, कोई अंग नहीं मिलेगा, कोई अंग तंत्र नहीं मिलेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है, कोई अंग तंत्र नहीं मिलेगा आपको, सिर्फ कैनाल सिस्टम मिलेगा, नाल तंत्र मिलेगा। स्पंजों में डैश तंत्र पाया जाता है, कोई तंत्र नहीं मिलेगा, केवल और केवल कैनाल तंत्र मिलेगा। यही तो इसका सबसे खास फीचर है, कैनाल सिस्टम। स्पंजों का उत्सर्जी पदार्थ होता है, जो स्पंज होते हैं उनका वर्ज्य पदार्थ वेस्ट मटेरियल होता है अमोनिया, यानी ये होते हैं अमोनोटेलिक। अगर आपको याद हो उत्सर्जन तंत्र में हम लोगों ने देखा हुआ था यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक, अमोनोटेलिक, ये सब। तो अमोनिया के उत्सर्जन के लिए बहुत ही ज़्यादा पानी चाहिए होता है। तो जो जानवर पानी में रहते हैं उनको पानी की कोई कमी नहीं है, वो अपने बॉडी से बहुत सारे पानी निकाल सकते हैं, क्योंकि लगातार पानी उनके बॉडी में आ भी रहा है और जा भी रहा है। तो अमोनिया के उत्सर्जन के लिए बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पानी चाहिए होता है और इस तरह का उत्सर्जन वही कर सकते हैं जो पानी में पाए जाते हैं। तो हम जानते हैं सारे स्पंज एक्वेटिक होते हैं, चाहे वो भले फ्रेश वाटर में हो, मरीन वाटर में हो, लेकिन सारे के सारे जल में पाए जाते हैं, इसीलिए ये अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। निम्न में से कौन स्पंज के लिए असत्य है? इनमें से कौन है जो स्पंज के लिए गलत है? ये हर्मेफ्रोडाइट होते हैं। हर्मेफ्रोडाइट कहने का मतलब ये बाइसेक्सुअल होते हैं, और बाइसेक्सुअल कहने का मतलब कि एक ही स्पंज नर भी होगा मादा भी होगा, यानी ऐसा नहीं होगा कि नर स्पंज अलग होगा मादा स्पंज अलग होगा। एक ही स्पंज ये एग भी बनाएगा और स्पर्म भी बनाएगा, तो ये बाइसेक्सुअल हो गया। तो इसी को हम लोग दू, दूसरे शब्दों में हर्मेफ्रोडाइट कहते हैं। या तो आप बाइसेक्सुअल बोल दो या फिर हर्मेफ्रोडाइट बोल दो। इनमें होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, यानी इनका जो ये जो एग्स एंड स्पर्म का फर्टिलाइजेशन है ये इनके बॉडी के अंदर होता है। तो इनमें अंतःनिषेचन होता है, इनमें हर्माफ्रोडाइट, ये हर्माफ्रोडाइट्स होते हैं। पुनर्जनन, जो भी जानवर स्पंज के अलावा यानी इस फाइलम के अलावा भी दूसरे फाइलम के जानवर हैं जो पुनर्जनन करते हैं, लेकिन जितने भी जानवर पुनर्जनन करते हैं उनमें सबसे अधिक क्षमता पुनर्जनन की ये स्पंज के पास ही होता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जितने भी जानवर हैं उन सब में सबसे अधिक क्षमता पुनर्जनन की ये स्पंज के पास है। तो हमारा जो इसमें गलत है वो हो जाएगा बी। इनमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। याद रखना, ये एग्स भी बनाते हैं, स्पर्म्स भी बनाते हैं, जाइगोट भी बनाते हैं, यानी इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पॉसिबल है, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं। तो जो स्पंज होते हैं वो हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं, उभयलिंगी होते हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, गैमीट्स बनते हैं, फ्यूजन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, जाइगोट बनता है, और जो फर्टिलाइजेशन होगा वो इंटरनल होगा।
उसके बाद इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, यानी जब कोई स्पंज का विकास होता है तो उनमें एक लार्वल स्टेज आता है। तो जब भी लार्वल स्टेज आए तो हम उसे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं, अप्रत्यक्ष विकास बोलते हैं। और जिसमें लार्वल स्टेज नहीं आता है उसे हम डायरेक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं, प्रत्यक्ष विकास बोलते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो होते ही है, एसेक्सुअल भी होते हैं। पुनर्जनन की अधिक क्षमता होती है, जितने भी जानवर हैं जो पुनर्जनन करते हैं उन सब में अधिक क्षमता स्पॉन्जेज के पास है। फ्रेगमेंटेशन द्वारा ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, फ्रेगमेंटेशन यानी कि विखंडन। जब अनफेवरेबल कंडीशन हो तो गैम्यूल्स बनाते हैं, गैम्यूल्स को आप सीड्स की तरह मान सकते हो, ठीक है, सीड्स की तरह मान सकते हो कि ये गैम्यूल्स बनाते हैं अंदर बॉडी में, और ऑस्कुलम से जब ये पानी को बाहर निकालते हैं तो उन गैम्यूल्स को पानी के साथ बाहर निकाल देते हैं, और फिर ये गैम्यूल्स पानी में ही दूर तक चले जाते हैं और जहाँ जहाँ ये गिरते हैं फेवरेबल कंडीशन हुआ तो वहाँ पर नए स्पॉन्ज ग्रो कर जाते हैं। जैसे फंजाई के केस में आपने देखा था कि स्पोरेंजियम के फटने से जो स्पोर्स हवा में फैलते हैं, फिर वो जहाँ जहाँ फिर वो हवा में फैलने के बाद ज़मीन पे जहाँ जहाँ गिरते हैं वहाँ का कंडीशन उसके लिए फेवरेबल हुआ तो वहाँ पर नए फंजाई ग्रो कर जाते हैं। ठीक वैसे ही यहाँ पर मान लो ये भी वैसे ही सीड्स की तरह है जो कि ऑस्कुलम से स्पंज बाहर निकालता है, फिर ये पानी में दूर तक चले जाते हैं, फिर ये नीचे चट्टानों पे पत्थरों पे नीचे गिरेंगे, जहाँ भी ये नीचे गिरे वहाँ का अगर कंडीशन फेवरेबल हुआ तो वहाँ पर नए स्पंज ग्रो कर जाएंगे। नाल तंत्र डैश का विलक्षण है, कैनाल सिस्टम किसका विलक्षण है, इंपॉर्टेंट है स्पंज का। कैनाल सिस्टम ही इसका सब कुछ है, बिना कैनाल सिस्टम का स्पंज नहीं। साधारण स्नान स्पंज है, कॉमन बाथ स्पंज है, ये है स्पंजिला। आपने देखा ये फ्रेश वाटर स्पंज है। कभी पूछे फ्रेश वाटर स्पंज कौन है, ताजे पानी में, मीठे पानी में, नदी के पानी में कौन सा स्पंज मिलता है, तो स्पंजिला। कॉमन बाथ स्पंज साधारण स्नान स्पंज है यू स्पंजिया, ठीक है, तो बी हमारा राइट आंसर। कुछ एग्जाम्पल्स हैं स्पॉन्जेज के जो आपको अच्छे से रटने होंगे। फ्रेश वाटर स्पॉन्ज स्पॉन्जिला और common bath sponge Euspongia. Venus flower basket कहा जाता है यूप्लेक्टेला को, क्राउन स्पॉन्ज कहा जाता है साइकोन को या फिर साइफा को, साइकोन बोल दो या फिर साइफा बोल दो। बोर्डिंग स्पॉन्ज कहा जाता है क्लायोना को और ग्लास रोप स्पॉन्ज कहा जाता है हाइलोना हाइलोनेमा को। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको ध्यान में रखने होंगे, ज़्यादा नहीं है, छः ही है। Spongilla, fresh water sponge Euspongilla, common bath sponge Euplectella, Venus flower basket, Venus के फूलों की डालियाँ। जो यूप्लेक्टेला है इसे जापान के अंदर उपहार के रूप में दिया जाता है, ठीक है, given as a gift in Japan. या फिर साइफा इसे क्राउन स्पॉन्ज कहा जाता है, क्लायोना इसे बोरिंग स्पॉन्ज कहा जाता है। और कभी पूछे कि पर्ल इंडस्ट्री के लिए कौन सा स्पॉन्ज हार्मफुल होता है तो आपको आंसर लगाना है क्लायोना। पर्ल इंडस्ट्री यानी कि मोतियों का जो उद्योग होता है उसके लिए ये हार्मफुल होता है, हानिकारक होता है। ग्लास रोप स्पॉन्ज इसे ये हाइलोनेमा को कहा जाता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
किस स्पंज को जापान में उपहार के रूप में दिया जाता है? यूप्लेक्टेला को दिया जाता है, इसी को वीनस फ्लावर बास्केट कहा जाता है। स्पंज जो नदी में पाया जाता है, यानी कि फ्रेश वाटर में पाया जाता है, मीठे जल में पाया जाता है, यह स्पंजिला। निम्न में से कौन सा बोरिंग स्पंज है? तो बोरिंग स्पंज जो, जो कि पर्ल इंडस्ट्री के लिए हार्मफुल है, यह है क्लायोना। निम्न में से कौन स्पंज का अभिलक्षण नहीं है? इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है, ये सही है। कहने का मतलब ये हुआ कि इनमें जो डाइजेशन है वो सेल के अंदर होता है, यानी ये फूड पार्टिकल को पकड़ने के बाद अपने सेल के अंदर लाएगा तब जाकर के डाइजेस्ट होगा। कौन से सेल के अंदर आएगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, फिलहाल बस आपको ये ध्यान में रखना है कि सेल के अंदर पहले फूड पार्टिकल्स आएगा तब जाकर के उसका डाइजेशन होगा। जैसे हम लोगों के बॉडी के अंदर क्या है कि जो डाइजेशन है फूड्स का, फूड पार्टिकल्स का, वो हमारे एलिमेंट्री कैनाल आहार नाल में हो जाता है, तब जाकर के वो सेल के अंदर डाइजेस्टेड फूड पहुंचता है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, सेल के अंदर फूड पार्टिकल्स आते हैं उसके बाद उसका डाइजेशन होता है। तो ये इंट्रा सेलुलर डाइजेशन हो गया, यानी कि सेल के अंदर डाइजेशन होगा। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट बोले तो इनमें लार्वल स्टेज पाया जाएगा, इनमें इनके डेवलपमेंट में एक लार्वल स्टेज आएगा। शरीर का स्पिक्यूल्स द्वारा समर्थित, यानी कि इनका जो बॉडी होता है वो सपोर्टेड होता है स्पिक्यूल्स के जरिए, जो मैंने आपसे थोड़ी देर पहले कहा था कि स्पिक्यूल्स ये कैल्शियम कार्बोनेट या फिर सिलिका का बना होता है और यही इसके बॉडी को सपोर्ट करता है। प्रेजेंस ऑफ न्यूरॉन्स ये गलत हो जाएगा, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है। स्पॉन्जेज के अंदर न्यूरॉन्स नहीं होते हैं, इनके अंदर फीलिंग्स होती है, ये चीज़ों को सेंस कर सकते हैं बट न्यूरॉन्स नहीं होते हैं, नो न्यूरॉन्स। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ना ही उत्तक मिलेगा और ना ही न्यूरॉन्स मिलेंगे। स्पॉन्ज बोलते ही आपके मन में, Poerifera बोलते ही आपके मन में ये वाली इमेज आनी चाहिए। आपको इसके बॉडी पे बहुत सारे छेद नजर आनी चाहिए, ऑस्क्यूलम नजर आनी चाहिए, स्पंजोसील नजर आनी चाहिए। स्पिक्यूल्स आपको याद रखना है, स्पिक्यूल्स इसके बॉडी को सपोर्ट करता है, जैसे हम लोगों के बॉडी को हड्डियां सपोर्ट करती है वैसे ही स्पिक्यूल्स ये कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका के बने हो सकते हैं। वीनस के फूलों की डालियां किस संघ से संबंधित है? वीनस फ्लावर बास्केट ये एसोसिएटेड है फाइलम Poerifera यानी कि स्पॉन्ज। ऑस्टिया पाया जाता है, ऑस्टिया पाया जाता है किसमें? ऑस्टिया पाया जाता है स्पॉन्ज में। तो यहां देख लो साइकोन, साइकोन ये स्पॉन्ज का ही एग्जाम्पल है, तो साइकोन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऑस्किया बोल दे, ऑस्क्यूलम बोल दे, ये सब। तंत्रिका कोशिका नहीं पाया जाता है, आपको केवल स्पॉन्ज ही मिलेंगे जिसमें आपको न्यूरॉन्स नहीं मिलेंगे। केवल और केवल स्पॉन्ज के अंदर आपको न्यूरॉन्स नहीं मिलेंगे, इसके ऊपर जितने भी फाइलम है आपको उनमें न्यूरॉन्स नजर आ जाएंगे, यानी कि नर्व सेल्स आपको दिखने को मिलेगा उसमें। निम्न में से कौन स्पंजों में पाई जाने वाली संरचना है? ऑस्टिया मिलता है, ऑस्क्यूलम मिलता है, स्पिक्यूल्स में मिलता है, तो टी हमारा राइट आंसर।
निम्न में से किसमें पुनर्जनन की अधिक क्षमता होती है? पुनर्जनन की अधिक क्षमता होती है स्पंज के पास। स्पंज के संबंध में कौन असत्य है? ये जलीय जंतु है, एक्वाटिक है, सही है। ठंडे जल में नहीं पाया जाता, ये भी सही है। जो स्पंज होते हैं वो कोल्ड वाटर में नहीं मिलेगा। एसिमेट्रिकल होते हैं, ये भी सही है। इमोटाइल लार्वा होता है तो ये गलत हो जाएगा, लार्वा इसका मोटाइल होता है। अब यहाँ देखो एसिमेट्रिकल का क्या मतलब है। जो स्पंजेज होते हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं। एसिमेट्रिकल का मतलब ये हुआ कि आप इसके बॉडी को दो बराबर भाग में नहीं बांट सकते, ठीक है। आप इसके बॉडी को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते। अगर ऐसा है तो यह है एसिमेट्रिकल। तो जो स्पंजेज होते हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं। उसके बाद देखो बाईलैटरल सिमेट्री होता है एक, द्विपार्श्व सममित। बाईलैटरल सिमेट्री का मतलब क्या हुआ? केवल और केवल एक plane, one plane, only one plane, केवल और केवल एक ही ऐसा प्लेन होगा जो इसके बॉडी को दो पार्ट्स में बांट सकता है, जो इसके बॉडी को दो इक्वल पार्ट्स में बांट सकता है। ये ध्यान में रखना, इक्वल पार्ट्स में। तो जब हम बाईलेटरल सिमेट्री बोलते हैं इसका मतलब ये हुआ कि इसके बॉडी के सेंटर से, इसके बॉडी के सेंटर से एकमात्र ऐसा प्लेन मिलेगा जो इसके शरीर को दो बराबर भागों में बांट देगा। लेकिन जब हम रेडियल सिमेट्री बोलते हैं इसका मतलब ये होगा कि इसके बॉडी के सेंटर से, इसके शरीर के केंद्र से जितने भी प्लेन्स हैं सब इसके शरीर को दो बराबर भागों में बांट सकता है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर तीन प्लेन्स आपको दिखाए गए हैं, एक ये है, एक ये है, एक ये है। तो तीनों प्लेन्स को इसके बॉडी के सेंटर से पास कराया गया तो इसका जो शरीर है दो बराबर भागों में बट गया। तो ये अंतर होता है बाईलेटरल सिमेट्री और रेडियल सिमेट्री में। बाईलेटरल सिमेट्री में केवल और केवल एक ही प्लेन मिलेगा जो इसके सेंटर से पास होगा और इसका शरीर दो बराबर भागों में बट जाएगा। रेडियल सिमेट्री में दो या दो से ज़्यादा, रेडियल सिमेट्री में दो या दो से ज़्यादा आपको प्लेन दिख जाएंगे जो इसके शरीर के सेंटर से पास कराया जाए तो इसका शरीर दो बराबर भागों में बट जाएगा। ये अंतर होता है रेडियल सिमेट्री और बाईलेटरल सिमेट्री में। तो देखो Poerifera, Poerifera ये एसिमेट्रिकल होता है। Poerifera के अंदर जो जानवर आते हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं। उसके बाद सिलेंट्रेटा के अंदर जो भी जानवर आएंगे वो रेडियल सिमेट्रिकल होंगे, यानी उनमें जो सिमेट्री होता है वो रेडियल होता है। Poerifera के अंदर एसिमेट्रिकल, सिलेंट्रेटा के अंदर रेडियल सिमेट्रिकल। इसके अलावा जो भी है फाइलम सब में आपको मिलेगा बाईलेटरल सिमेट्रिकल। केवल Echinodermata के बारे में आपको खास करके ध्यान में रखना है, इनमें रेडियल सिमेट्रिकल भी होता है और बाईलेटरल सिमेट्रिकल भी होता है, ठीक है। Echinodermata के बारे में आप ध्यान में रखेंगे, इनमें बाईलेटरल सिमेट्री और रेडियल सिमेट्री दोनों ही होते हैं। एसिमेट्रिकल किसमें? Poerifera. रेडियल सिमेट्री किसमें? सिलेंट्रेटा और Echinodermata. और बाईलेटरल किसमें? सारे में। इन दोनों को छोड़ दो तो सारे में, Echinodermata में भी।
क्वानोसाइट्स नामक कोशिकाएं पाई जाती है। क्वानोसाइट्स पूछ दे आपसे एग्जाम में कि बताओ क्वानोसाइट्स नाम की कोशिका ये किस में मिलती है, तो आपका आंसर होगा स्पंज में। स्पंज में दो तरह की कोशिकाओं का नाम आप ध्यान में रख सकते हो, क्वानोसाइट्स या फिर इसी को कॉलर सेल्स बोलते हैं। उसके बाद आर्कियोसाइट्स, क्वानोसाइट्स और आर्कियोसाइट्स। आर्कियोसाइट्स स्पॉन्जेज के अंदर टोटीपोटेंट सेल होते हैं। टोटीपोटेंट सेल्स कहने का मतलब यह हुआ कि इन सेल के पास क्षमता है कि वो किसी तरह का सेल का निर्माण कर सकते हैं, यानी टोटीपोटेंट सेल ये वो सेल होते हैं जो हर तरह के कोशिकाओं का निर्माण कर सकते हैं। तो स्पॉन्जेज के अंदर जो आर्कियोसाइट्स होते हैं ये होते हैं टोटीपोटेंट सेल्स। तो ये दो सेल्स हैं, बस आप इसका नाम ध्यान में रखो, काफ़ी है। जो स्पॉन्जेज होते हैं वो डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तीन तरह के जर्म्स लेयर होते हैं, आपने reproductive system में पढ़ा था, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म। ये बने होते हैं एक्टोडर्म, एंडोडर्म से। तो जो एक्टोडर्म एंडोडर्म से बने होते हैं उसे डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। दो ही जर्म्स लेयर है, तीसरा मीजोडर्म नहीं है। और इसका एक लार्वा का नाम याद रखना है आपको, एम, एम, एम्फीब्लास्टुला। एम्फीब्लास्टुला ये लार्वा है किसका? स्पंज का। और भी होते हैं, आपको बस यही ध्यान में रखना है। स्पंज का एक लार्वा का नाम ध्यान में रखो, एम्फीब्लास्टुला, ठीक है, एम्फीब्लास्टुला। तो ये हमारा animal kingdom का पार्ट वन समाप्त होता है। इसमें हम लोगों ने स्पॉन्ज के ऊपर सवालों को देखा। इतना काफ़ी है स्पॉन्ज के ऊपर सवाल, इतना आप इसको डाइजेस्ट कर लो, एनफ है। तो मिलते हैं अगले पार्ट में। Thank you so much.